Hello guys, welcome to Unacademy. कैसे हैं आप सभी लोग? तो कल के सेशन कंप्लीट होने तक हम क्या पढ़ चुके हैं? कल के सेशन कंप्लीट होने तक हम इनडेफिनेट इंटीग्रेशन कंप्लीट कर चुके हैं। इनडेफिनेट इंटीग्रेशन के बाद हमने जो डेफिनेट इंटीग्रेशन स्टार्ट किया था, डेफिनेट इंटीग्रेशन में हम properties of the definite integration देख चुके हैं। कितनी प्रॉपर्टीज बताई थी मैंने आपको? छह प्रॉपर्टीज बताई थी। वही छह प्रॉपर्टीज की मदद से हम डेफिनेट इंटीग्रेशन को आगे सॉल्व करेंगे। तो आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम डेफिनेट इंटीग्रेशन के कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं, कुछ इनडेफिनेट इंटीग्रेशंस के क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो आज हम फाइनली कुछ क्वेश्चंस करने चाहेंगे कि जिससे हमारे को इंटीग्रेशंस में कमांड आए। तो आप लोगों को उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप लोग ये चाहते हैं कि आप लोगों का भी, आप लोगों में अगर आप रैंक इंप्रूव करना चाहते हैं अपनी, अगर आप रैंक इंप्रूव चाहते हैं तो आप लोगों के लिए रैंक इंप्रूवमेंट बैच, आपके लिए rank improvement batch next month से स्टार्ट हो रहा है। रैंक इंप्रूवमेंट बैच में आपके लिए क्या क्या होंगे? आपको यहाँ पे concept, concept plus numerical questions होंगे, कंसेप्ट प्लस न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होंगे। अब आप कहेंगे sir concept plus numerical question तो सभी बैचेस में हो रहा है, तो इसमें क्या डिफरेंट है? डियर, यहाँ पे जो कंसेप्ट जो है आपको थ्रू न्यूमेरिकल से समझाए जाएंगे, मींस आपको इतने नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स कराए जाएंगे कि आपको यहाँ पर बहुत अच्छी कमांड हो जाएगी। तो इसके लिए आपको Unacademy पर जाना है, आपको रैंक इंप्रूवमेंट बैच के लिए आपको ज्वाइन करना है। ओके, रैंक इंप्रूवमेंट बैच आपको किस प्लान में मिलेगा? ये आपको मिलेगा GATE एंड ESE के Subscription में आपको मिलने वाला है। GATE एंड ESE के Subscription में आपको मिलेगा। ओके, तो नाउ इसमें अगर आपको बात बताता हूं, इसमें ओवरऑल होने क्या वाला है। इसमें आपको जैसे स्पेशल सेशंस में मैं आपको इतने नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स कराता हूं, इतने ज्यादा नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स कराता हूं, वही चीजें आपको यहाँ भी होने वाली है कि आपको इतने नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स कराए जाएंगे कि आपकी रैंक इंप्रूव जरूर होगी, क्योंकि आपको पता है gate exam में, क्योंकि आपको पता है gate exam में 95% तो आपको न्यूमेरिकल ही आते हैं। तो आपको 95% न्यूमेरिकल के लिए आपको नंबर ऑफ न्यूमेरिकल बहुत ज्यादा करना है, जो कि आपको एक साथ ना ही यूट्यूब पर मिलने वाले हैं, ना ही आपको कहीं पर स्पेशल सेशंस में मिलने वाले। इसके लिए आपको रैंक इंप्रूवमेंट बैच ज्वाइन करना ही पड़ेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका रैंक इंप्रूवमेंट बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप क्या करिए, आप Unacademy ऐप पर जाइए, Referral Code PALLAVLIVE को यूज करिए, जिससे आपको इंस्टेंट 10% का Discount मिलेगा, जो कि maximum, this is maximum possible discount available on Unacademy app. आपको 10% का मैक्सिमम Discount मिलेगा। अब बात ये आती है कि सर ये रैंक इंप्रूवमेंट बैच किस ब्रांच के लिए है? सारी ब्रांचेस के लिए रैंक इंप्रूवमेंट बैच स्टार्ट हो रहा है। नेक्स्ट मंथ से सारी ब्रांचेस के लिए रैंक इंप्रूवमेंट बैच स्टार्ट हो रहा है गाइस। तो जो भी ब्रांच के स्टूडेंट वे अगर अपनी रैंक इंप्रूव करना चाहते हैं, मैं आपको एश्योरेंस देता हूं, मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपकी यहाँ पर जितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे इतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको कहीं और नहीं मिलेंगे गाइस। तो आप किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट हो, आप रैंक इंप्रूवमेंट बैच को ज्वाइन करिए, इससे आपकी रैंक इंप्रूव जरूर होगी।
क्योंकि रैंक किससे इंप्रूव होती है? न्यूमेरिकल्स से, और न्यूमेरिकल यहाँ पे आपको भर भर के न्यूमेरिकल ही कराए जाएंगे। कितने मंथ का बैच होने वाला है ये आपके लिए थ्री टू फोर मंथ का आपके लिए बैच होने वाला है। इस बैच में आपको सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल कराए जाएंगे। ओके गाइस, तो जिन भी लोगों को रैंक इंप्रूवमेंट बैच के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है वह मुझे फेसबुक पर फॉलो कर लीजिए। आप मुझे फेसबुक पर फॉलो करिए, मुझे किस उससे सर्च करेंगे, सेम पल्लव गौर से आप मुझे वहां सर्च करिए। आपको जो भी डाउट है वहां पर आप मुझे मैसेज करिए कि सर रिगार्डिंग दिस हमको ये डाउट है। आपका जो भी डाउट है रैंक इंप्रूवमेंट बैच के रिगार्डिंग आपको सारी चीजें क्लियर की जाएंगी। But in the last time भी मैं यही कहूंगा कि आप रैंक इंप्रूवमेंट बैच जरूर ज्वाइन करिए गाइस, इससे आपकी रैंक इंप्रूव गारंटीड होने वाली। ओके, नाउ Unacademy प्लस के सब्सक्रिप्शंस के क्या एडवांटेजेस हैं जो कि आपको यूट्यूब पर और या फिर आपको कहीं पर स्पेशल सेशंस में ये सारी चीजें नहीं मिलती, उसके एडवांटेजेस बताता हूँ। First thing, daily live classes. आपको यहाँ पे डेली लाइव क्लासेस मिलती है, आपको डेली लाइव क्लासेस मिलेंगे। आपको ये नहीं रहेगा कि सैटरडे संडे या कोई भी दिन ऐसा नहीं कि आपको लाइव क्लासेस नहीं मिल रहे, आपको डेली लाइव क्लासेस होने वाली। First thing. सेकंड थिंग, आपको क्रैश कोर्स की फैसिलिटी आपको कहीं पर भी अवेलेबल नहीं। आपको क्रैश कोर्स अवेलेबल भी है तो कुछ सब्जेक्ट के अवेलेबल है, कहीं पर कुछ टॉपिक्स के अवेलेबल है, बट यहाँ पर आपको सारे की सारे सब्जेक्ट जो भी ब्रांच के आप स्टूडेंट आपको तेरह जो आपको थर्टीन टू फोर्टीन सब्जेक्ट है, सारे सब्जेक्ट का क्रैश कोर्स अवेलेबल है, सारी चीजें एक बहुत ही सिस्टमेटिक मैनर में अवेलेबल। सेकंड थिंग, अगर अपन बात करें, कुछ लोगों को अभी भी मैं देख रहा हूँ कमेंट सेक्शन में करते हैं सर इंग्लिश में करिए या हिंदी में करिए, तो आपकी ये प्रॉब्लम भी वहां पर आपकी सॉल्व होगी, क्योंकि यहाँ पर कुछ जो कोर्सेज हैं आपके इंग्लिश में ही चल रहे हैं, फिर आपके लिए कोर्सेज हिंदी में भी चल रहे हैं, तो दोनों चीजें टाइप के कोर्स आपको चल रहे हैं। जिस भी ब्रांच, जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हैं, आप उस लैंग्वेज को चूज करिए और आप उसमें से पढ़ सकते हैं। आपको बार बार का ये नहीं रहेगा कि सर इंग्लिश की वजह से मुझे समझ नहीं आ रहा है, हिंदी की वजह से समझ नहीं आ रहा। And most one of the most important point is doubt clearing session. Every fourth session on Unacademy app is doubt clearing session. Unacademy plus पर हर fourth session doubt clearing session होता है। आपको ये फैसिलिटी ना ही ऑफलाइन कोचिंग में मिलने वाली है, ना ही आपको यूट्यूब पर मिलने वाली है, ना ही आपको स्पेशल सेशन। आपको ये चीज के लिए प्लस ज्वाइन करना ही पड़ेगा डियर, क्योंकि हर फोर्थ सेशन जो है डाउट क्लियरिंग सेशन होता है। क्योंकि अगर आप अपने डाउट क्लियर नहीं करेंगे, आप कितना भी कहीं से भी पढ़ लीजिए, जो भी इंस्टीट्यूट से जो भी आप चाहते करिए, जब gate का एग्जाम आता है, एक्यूरेसी की बात आती है, वहां पे छोटे छोटे से जो डाउट रहते हैं वो आपके क्लियर नहीं होंगे, तो आपको gate में बहुत ब्लंडर होने वाला है। And weekly test and mega quiz are available. Now अब बात करते हैं कि आपको एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपको यहाँ पर देखिए जैसे एनिमेशंस दिख रहे हैं, आपको प्लस पर एनिमेशंस में फील करवाया जाता है। आपके थर्टीन सब्जेक्ट को अगर आप विद एनिमेशंस और इनके साथ समझेंगे तो ही आपको कमांड होगी, क्योंकि यूट्यूब पर आपको ये सारी फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं हो सकती। ओके गाइस, नाउ आगे बात करते हैं यहाँ पे doubt clearing session. GATE exam की अगर बात की जाए, gate exam की बैकबोन क्या है? gate exam की बैकबोन है एक्यूरेसी एंड स्पीड।
एक्यूरेसी, स्पीड अगर आपकी सही है तो आप कंसेप्ट, तीनों चीज अगर आपकी सही है, एक्यूरेसी, स्पीड एंड कंसेप्ट, ये तीनों चीज मिलाकर आपका gate exam क्लियर होता है। अगर आपके कंसेप्ट बहुत अच्छे हैं बट आपके पास एक्यूरेसी नहीं है या स्पीड नहीं है तो आपका gate exam नहीं निकलेगा। तो gate exam को निकालने के लिए गाइस आपकी एक्यूरेसी, स्पीड और कंसेप्ट तीनों होना जरूरी है। एक्यूरेसी आपकी यहाँ पर कैसे आएगी? यहाँ पर आपके लिए आपके लिए पूलिंग वगैरह होती है। पूलिंग वगैरह से आपके क्या होता है, पूलिंग होने से आपके लिए ये रहता है कि पूल जब होता है तो वहां पर आप अपने स्पीड से ट्राई करते हैं कि आप यहाँ पर रैंक ला सकें, और जब ये लाइव पूल होता है तो इसमें आप रैंक लाने के चक्कर में स्पीड से करते हैं और आपकी इससे स्पीड बढ़ती है। आप एक्यूरेट आंसर लाना चाहते हैं क्योंकि आप भी इस टॉप टेन की लिस्ट में हमेशा दिखना चाहेंगे। तो ये सारी फैसिलिटीज आपको यूट्यूब पर और कहीं अवेलेबल नहीं है। मैं गाइस कह रहा हूं कि अगर आप इस मिथ में ना रहे कि हम यूट्यूब से कंसेप्ट कर ले रहे हैं या हमारे लिए इनफ है, डियर इनफ नहीं है। आपको gate exam देने के बाद पता चले कि यार मेरा कम से ये नहीं हुआ, इससे पहले ही मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं कि ये सारी चीजें इनफ नहीं है। आप यहाँ पर डाउट ये देखिए पिक में आप सेंड करके पूछ सकते हैं, ये सारी चीजें आपको फैसिलिटीज अवेलेबल है, आप इन फैसिलिटीज का फायदा लीजिए। और इसके लिए क्या करिए, और इसके लिए आपको क्या करना है, आपको इसके लिए किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट आप सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, जिस भी ब्रांच के स्टूडेंट आप coupon code PallavLIVE use करिए, क्योंकि आप जैसे ही coupon code PallavLIVE use करेंगे आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। और इससे क्या होगा, इससे ये रहेगा कि मुझे भी मोटिवेशंस मिलेगा कि मैं आपको जब फ्री कंटेंट इतने बेस्ट वे में दे रहा हूँ तो आप जब Unacademy प्लस को से ज्वाइन हो रहे हैं तो कम से कम ये इस टाइप होगा कि सर आपने जो हमें फ्री दिया है ये उस टाइप का आपका थैंक यू मैसेज होगा मेरे लिए। तो आपको क्या करना है, आपको जब भी Unacademy प्लस Subscription लें, आप लें, आपके फ्रेंड लें, उन्हें coupon code PallavLIVE use करने का कहें, क्योंकि ये एक थैंक यू मैसेज है आपका मेरे लिए। ओके गाइस, चलिए तो आगे मूव करते हैं अपने। तो आप लोगों को बता दूं, जो लोग आज नए हैं उन लोगों को बता देता हूं कि आपकी दो आवर की क्लासेस हो रही हैं डेली। कैसे हो रही हैं दो आवर की क्लासेस? दो आवर की क्लासेस की बात की जाए तो one hour on one hour on YouTube. क्या टाइमिंग है इसकी? Nine A M to ten A M, nine A M to ten A M. Okay. Second अगर बात की जाए तो one hour on one hour on free special session, one hour on free special session. ये फ्री स्पेशल सेशंस आपके कहाँ हो रहे हैं? One hour on free special session, one hour on free special sessions कहाँ हो रहे हैं? ये हो रहे हैं आपके Unacademy ऐप पर। तो कोई कुछ लोग कल पूछ रहे थे कि सर ये फ्री है या पेड है, तो गाइस ये देखिए फ्री है बिल्कुल आपके लिए, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है। तो इसकी टाइमिंग क्या है? इसकी टाइमिंग है five P M to six P M.
ओके गाइस, तो आपको क्या करना है, आपको Unacademy ऐप पर जाना है, वहां पर सर्च करना है पल्लव गौर। आप वहां पे सर्च करिए पल्लव गौर और सर्च करने के बाद मुझे फॉलो कर लीजिए। इससे करने से क्या होगा, आपको जो भी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग मेरी होगी, आपके सेशन की बात होगी, जो भी सारी इंफॉर्मेशन होगी, आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस नहीं करेंगे। और कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आप मिस नहीं होगी तो आपकी सारी चीजें बहुत अच्छे से होंगी। ठीक है गाइस, चलिए तो अब हम अपने इंटीग्रेशंस की तरफ मूव करते हैं। ये सारी इंफॉर्मेशन हो चुकी है, अब हम आगे बात करते हैं। चलिए, तो सबसे पहली चीज, एक क्वेश्चन आपको देता हूं, उसके लिए आपको मैं एक टाइम दूंगा, मगर ये क्वेश्चन इतना अच्छा क्वेश्चन है गाइस कि जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं, जितनी भी प्रॉपर्टीज आपने अभी तक पढ़ी, कितनी पढ़ी है, छह प्रॉपर्टीज आपने Definite Integration की पढ़ी, मैं आपको इसमें सारी की सारी प्रॉपर्टी एक ही क्वेश्चन में यूज करा देने वाला हूं। इतना अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन इज इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से लेकर pi x times of sine x divided by one plus cos square x dx। और जिसको ये लगता है कि सर लेंदी क्वेश्चंस करने से हमें क्या होगा, लेंदी क्वेश्चन से आपके कंसेप्ट सही होंगे, तो कुछ लेंदी क्वेश्चंस आपको करने भी पड़ेंगे, ठीक है। इसलिए कोई टाइम पे मत जाया करिए कि सर हमारे को पंद्रह मिनट लगे इस क्वेश्चन को करने में, दस मिनट लगे, टाइम पे मैटर नहीं करता। अभी हमारे पास बहुत टाइम है, अभी हमको कंसेप्ट बिल्डअप करना है। तो कोई अभी ये कमेंट करके कहे, क्योंकि मैंने देखा जब भी मैंने आपको लेंदी या थोड़े से अच्छे क्वेश्चंस कराए, कमेंट जरूर आते हैं ये वाले। चलिए करिए, आपके लिए मैं एक मिनट का टाइम दे देता हूं ताकि आप इसे ट्राई करें। करिए गाइस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है गाइस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। Time's up guys, time's up. चलिए पहली चीज, सबसे पहली चीज, कुछ लोगों को यह लगा होगा क्वेश्चन को देख के कि सर एक काम करते हैं, सर साइन स्क्वायर एक्स है तो एक काम करते हैं सर, मैं मान लेता हूं कॉस एक्स को, sir cos x is equals to t मान लीजिए, cos x equals to t मानेंगे तो sir minus of sine x dx equals to dt हो जाएगा। जल्दी से बताइए कितने लोगों ने ये सोचा था, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए मुझे कि आप लोगों ने कितने लोगों ने ये सोचा था कि sir cos x equals to t हो जाएगा, अगर मान ले तो minus of sin x dx equals to dt हो जाएगा। कितने लोगों ने ये सोचा था? ओके, जिन लोगों ने सोचा था बहुत अच्छी बात है, बट आपने एक चीज नहीं देखी, आपने ये नहीं देखा गाइस कि आपने ये नहीं देखा कि जैसे ही आप यहाँ पे cos x equals to t और रखेंगे तो उसका differentiation of minus of sin x dx equals to dt होगा, बट यहाँ पे एक एक्स्ट्रा x है, एक एक्स्ट्रा x है, ये आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। ओवरऑल आपकी वैल्यू, अभी आप क्या सोच रहे थे, आपने ये सोचा था कि सर सारी की सारी वैल्यू अगर हो जाए तो हम क्या करेंगे, this value is nothing but sin x dx हो जाएगा dt upon one plus t square. Yes, dt upon one plus t square हो जाता, बट हमारे लिए प्रॉब्लम कौन है, x है। क्वेश्चन में हमेशा प्रॉब्लम समझा करो कि यहाँ पे हमारे लिए दिस इज माई प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम को हमें क्या करना है, दूर करना है। ओके, तो सर कैसे करें, किसी को स्ट्राइक हुआ? अगर जिसको नहीं हुआ तो याद करिए मैंने कल आपको एक चीज कहा था, जब मैंने आपको एक प्रॉपर्टी बताई थी प्रॉपर्टी नंबर थ्री, तो आपको क्या कहा था, वह आपका ब्रह्मास्त्र है। जब भी आपसे क्वेश्चन सॉल्व ना हो उस ब्रह्मास्त्र को यूज करिए। क्या था आपका ब्रह्मास्त्र, आपका रूल नंबर क्या था, रूल देखिए क्या रूल था आपको, तो पहला मैं आपको रूल यूज करवा के बताता हूं। रूल क्या था आपका, ए से लेके b f of x d x is equals to, a से लेके b f of x d x is equals to integration of a से लेके b f of upper limit plus of lower limit minus of x dx, यही था आपका रूल। चलिए अगर ये रूल था, अगर हम बात करें तो सबसे पहली चीज यहां पे मैंने आपको क्या कंडीशन बताई थी, the function is defined in the range of a से लेके b। Now tell me, cos of x is defined in the range of a से लेके b? Yes, it is defined in the range of a से लेके b। Sin x is defined in the range of a से लेके b, x is defined in the range of a से लेके b। तो इसमें अगर अपन बात करें एंड दिस वैल्यू अनडिफाइंड होने के चांसेस कहाँ हैं, जब डिनोमिनेटर जीरो हो जाए, तो यहाँ पे डिनोमिनेटर जीरो होने के चांसेस है बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि cos स्क्वायर x है, तो हमेशा पॉजिटिव क्वांटिटी, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव, तो पॉजिटिव क्वांटिटी है तो डिनोमिनेटर के जीरो होने के, के चांसेस, चांसेस कहीं नहीं है, मतलब पूरा फंक्शन जो डिफाइंड है ए से लेके बी, मींस जो मैंने आपको कंडीशन बताई थी वह यूज हो चुके। ओके, तो ये फॉर्मूला अगर हम यूज करेंगे तो value is come out to be I is equal to this value is nothing but zero से लेकर pi. Okay, tell me this, यहाँ पे क्या हो जाएगा, upper limit is pi, lower limit is zero minus x, sine of pi minus of x divided by one plus cos square pi minus x dx. Okay, now tell me cos, अगर मैं आपसे बात करूं, टेल मी अगर मैं बात करूं cos square pi minus x की वैल्यू कितनी होगी, तो आप कहेंगे cos square pi minus x की वैल्यू क्या होगी, आप कहेंगे sir is nothing but minus of cos pi Just a minute, just a minute, हाँ, this is nothing but minus of cos x आएगा, this value is nothing but minus of cos x whole square. Pi minus x क्या था, cos pi minus x minus of cos x, and this value is nothing but cos square x. Okay, means आपको इसकी वैल्यू आ गई, तो आपकी आई की वैल्यू क्या आ चुकी है, आपकी आई की वैल्यू आ चुकी है I is nothing but 0 से लेकर pi, pi minus x, sine pi minus x की अगर मैं बात करूं is nothing but sine x divided by 1 plus cos square x. Okay, अब आप कहेंगे सर इससे क्या हुआ, करिए तो सिंप्लीफाई करिए। This value I is nothing but 0 से लेकर pi, pi into d x divided by 1 plus cos square x minus of 0 से लेकर pi into x times of sine x upon 1 plus cos square x dx. Tell me, अगर मैं वैल्यूज रखूं, दिस वैल्यू, आप इसको ध्यान से देखिए, ये क्या है, ये वैल्यू क्या है, this is nothing but I, और अगर ये आई है तो ओवरऑल वैल्यू क्या आ चुकी है आपकी, two I is equals to 0 से लेकर pi, pi dx upon 1 plus cos square x. Okay, अब बताइए, अब तो आप इसलिए एलिजिबल हो गए ना, जो आपके लिए प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लम क्या थी आपकी, प्रॉब्लम आपकी थी x, कि x न्यूमरेटर में था, वह हमारे लिए प्रॉब्लम था। अब आपकी प्रॉब्लम दूर हो चुकी है, यस प्रॉब्लम हमारी दूर हो चुकी है। अब आप कहेंगे यहां पे हमारी क्या हो चुकी है, प्रॉब्लम x is रिमूव्ड। अब मुझे बताइए आपका क्या हुआ, आपका जो ब्रह्मास्त्र था वह काम आया कि नहीं, जल्दी से बताइए, आपका जो ब्रह्मास्त्र था काम आया कि नहीं? क्या आपको डायरेक्ट ये जो पता नहीं रहे तो आपको तो यही करना है। ओके, अब आपने यहाँ पे कहा कि यार अब तो मैं क्या करता हूं, अब मैं यहाँ पे रख देता हूं cos of x is equal to t, cos of x equals to t रखा तो मेरी वैल्यू होगी माइनस ऑफ cos x का डिफरेंशिएशन करूंगा तो क्या वैल्यू आ जाएगी, minus of sin x dx is equals to dt। Okay, no problem. अब मुझे बताइए अगर आपने यहाँ पे वेरिएबल बदल दिया x से t के उसमें, तो लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन भी बदल जाएगी। यस, तो लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन की बात करें, at x equals to 0 t is equals to 1, at x equals to 0 t equals to 1, at x is equals to pi t की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन। ओके, कोई दिक्कत नहीं, आगे मूव करते हैं। वैल्यूज आपने ली और इक्वेशन में रख दी, तो वैल्यू क्या हो चुकी है आपकी, यहां पर रख दिया आपने तो वैल्यू हो चुकी है आपकी twice of I is equals to 1 से लेकर minus one d t upon 1 plus of t square.
टेल मी, यही हुआ है ना? जल्दी से बताइए मुझे कमेंट करके। लिमिट देखिए, लिमिट जो है this is your lower limit और this is your upper limit. धोखे से ये मत कर देना कि सर यार माइनस वन से वन होगी, क्योंकि जनरली हमें यही लगता है कि लोअर लिमिट हमेशा लोअर लोअर लिमिट हमेशा कम रहती है और अपर लिमिट ज्यादा रहती है, तो ऐसा कर दे। नहीं, आपकी यहाँ पे वैल्यू लोअर लिमिट वन है और अपर लिमिट माइनस वन है। ओके चलिए, अगर आपकी ये वैल्यू आ चुकी है तो अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, एक आपको मैंने कंसेप्ट बताया था क्या, और यहाँ पे माइनस साइन भी आया है, जस्ट अ मिनट, क्योंकि ये माइनस साइन क्यों आया है, आपकी वैल्यू क्या है, sine x d x is equal to क्या हो जाएगा, sine x d x is equal to d t, तो इसमें माइनस साइन हम यहाँ से उठा के इधर कर देंगे, this value is minus one. Just a minute यार, अपन ने यहाँ साइन एक्स नहीं लिखा है। Okay okay, just a minute, just a minute, just a minute, मैंने यहाँ पे जीरो से लेके pi, okay thank you guys, thank you बताने के लिए, बताने के लिए थैंक यू। यहाँ पर मैंने वो वैल्यू लिखना भूल गया हूँ आपको कंसेप्ट बताने में। This value is nothing but pi sine x d x upon one plus of cos square x. चलिए कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे मैंने सिर्फ और सिर्फ साइन एक्स लिखना भूल गया था, तो यहाँ पर भी साइन एक्स आ जाएगा आपका, यहाँ पर भी आ जाएगा आपका, क्या वैल्यू हो जाएगी, pi sine x d x, this value is one plus of one plus of cos square x dx, this is nothing but cos. Okay, हाँ मैंने यहाँ पे साइन एक्स लिखना भूल गया था, इतना कुछ हुआ नहीं, थोड़ी सी सिली मिस्टेक जल्दी जल्दी में हो गई मेरे से, तो यहाँ पे आपने क्या करा, साइन एक्स लिखना भूल गया था मैं। चलिए, तो अब आपने देखा कि आपको cos x की वैल्यू आपने t रख दी, तो आपके sin x dx की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस ऑफ dt। तो आपका फंक्शन इसमें कन्वर्ट हो चुका है टू आई वन से लेके minus one minus of dt upon one plus t square. Yes, अब मैं यूज करता हूं एक और रूल, रूल नंबर टू। मैंने क्या यूज करा, आपको एक और रूल आपको बताया था मैंने कि a से लेके b f of x dx is equals to minus of b से लेके a f of x dx होता है। से यस और नो मींस मैं सिर्फ लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन बदल रहा हूं, तो यहां से आपकी वैल्यू कितनी हो चुकी है, twice of I is equals to minus one से लेके one d t upon one plus of t square, d t upon one plus of t square. This value is nothing but dt upon one plus of t square. चलिए नाउ अब मैं यूज करता हूं आपके rule number three. Rule number three क्या है, आपने कल पढ़ा था if f of minus x is equals to f of x then function is even. Tell me, then function is Even. Okay ना क्वेश्चन है इसकी सर इसके बारे में क्यों सोचा, क्योंकि गाइस ध्यान से सुनिए, कल आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, कौन सी प्रॉपर्टी पढ़ी थी? माइनस ए से लेके plus a f of x d x. जल्दी से बताइए, आपने यही पढ़ा था, यहाँ पे हो गया रूल नंबर फोर, आपको ये बताया था मैंने, क्या बताया था आपको? माइनस ए से लेके plus of a f of x d x की जो वैल्यू है कितनी होती है, इसकी वैल्यू होती है टू टाइम्स ऑफ जीरो से लेके a f of x d x होती है। कब? When f of x is even. तो यहां पर मुझे ये क्यों स्ट्राइक हुआ कि मुझे ये प्रॉपर्टी यूज करना चाहिए, क्योंकि माइनस ए से प्लस ए ही तो है, ए की वैल्यू यहाँ पे वन हो चुकी है। से या सुनो, यहां पर माइनस वन से प्लस वन दे रखी है, मीन्स हमें माइनस ए से प्लस ए की वैल्यू दे रखी है, तो इसीलिए तो ये फंक्शन इवन था। और अगर ये फंक्शन इवन है तो मैं ये प्रॉपर्टी यूज कर सकता हूँ, rule number four, yes rule number four use हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगी आपकी कितनी, क्यों क्यों ये इवन है, रख के देख लीजिए आपने, टी की जगह पर माइनस टी रखा तो ये टी स्क्वायर है, तो overall this function is nothing but even function. Tell me this function is nothing but the even function, जल्दी से बताइए। यस यार यहाँ पे भी पाई से मल्टीप्लाई होगा, एक पाई भूल गया हूं, हाँ यार यहाँ पे पाई से मल्टीप्लाई करना मैं भूल गया था, यस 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 पाई का मल्टीप्लाई करना भूल गए थे, कोई दिक्कत नहीं है। यहां से अगर बात करें ट्वाइस ऑफ आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाई टाइम्स, अब मैंने इवन फंक्शन की प्रॉपर्टी लगा दी, this value is nothing but pi into two times of zero से लेके one, one upon one plus t square d t. Okay, this two, this two is cancelled out, I is equals to pi times of, ये किसका फॉर्मूला है जल्दी से बताइए, this formula is nothing but of tan inverse of t, tan inverse of t की वैल्यू हो जाएगी जीरो से लेकर वन, तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी pi multiple of tan inverse of one is nothing but pi by four, tan inverse of zero is nothing but zero, overall value I is equals to pi square divided by four. Question देखिए, हाँ माना मैंने कि यहाँ पे मैं आप एक पाई मल्टीप्लाई करना भूल गया था, यहाँ पे देख लीजिए आप सभी लोग जिनको थोड़ा सा डाउट हो, यहाँ पे एक पाई भूल गया था मैं, मगर क्वेश्चन देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ने टाइम जरूर लिया है, क्वेश्चन ने टाइम जरूर लिया है गाइस, मैं मान रहा हूं, बट क्वेश्चन देखिए कितना अच्छा है। आपका पहला रूल यूज हो गया, आपके रूल नंबर टू यूज हो गए हैं, रूल नंबर थ्री यूज हो चुका है। आप देखिए एक ही क्वेश्चन में आपके सारे रूल यूज हो चुके हैं, एक ही क्वेश्चन में आपका ऐसा नहीं हुआ कि कोई एक भी रूल रह गया हो, सारे के सारे रूल आपके एक ही क्वेश्चन में यूज हो गए। तो समझ आया क्वेश्चन? जल्दी से बताइए क्वेश्चन कैसा था, जल्दी से कमेंट करके बताइए गाइस क्वेश्चन कैसा था। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन करने, इन टाइप के ही क्वेश्चन से आपको कमांड आएगी। ऐसा नहीं है कि मैं आपको सिंपल से इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स का क्या होता है ये सिंपल टाइप के क्वेश्चंस दूंगा, उनसे कमांड नहीं आने वाली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, जीरो से लेके पाई बाई फोर, जीरो से लेके pi by four log of one plus tan x dx. चलिए इसको इंटीग्रेट करिए, आपके लिए टाइम दे देता हूं, सेम वन मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। चलिए टाइम स्टार्ट ना होगा इस, करिए। चलिए time up, time up, time up. चलिए मैं क्वेश्चन कराता हूं। आपने कहा कि सर फॉर्मूला देख के एक बात की जाए तो फॉर्मूला देख के ऐसा लग रहा है कि सर जीरो से पाई बाई फोर लॉग के बगल में सारी वैल्यूज है, log of in the bracket one plus tan x d x सारी वैल्यूज दी हुई है। सर इस क्वेश्चन को लॉग के बगल में ये सारी वैल्यूज दी हुई है, इसको समझ ही नहीं आ रहा है कि कैसे स्टार्ट किया जाए। बताइए किसी को समझ आ रहा है कैसे स्टार्ट किया जाए? कोई फॉर्मूला आपको सिमिलर फॉर्मूला दिख रहा है? कोई फॉर्मूला सिमिलर नहीं दिख रहा है। तो हमने कहा कि सर अगर ये सारी चीजें नहीं लग रही हैं तो हम यूज करते हैं क्या, हमारा ब्रह्मास्त्र। क्या था ब्रह्मास्त्र? आपको बता रहा हूं मैं, वही फॉर्मूला ऐसा है डेफिनेट इंटीग्रेशन का। आपका कोई भी न्यूमेरिकल होगा, इस कोई भी न्यूमेरिकल जो आपको अटकेगा डेफिनेट इंटीग्रेशन का, आप वह फॉर्मूला लगाइए। इसकी वैल्यू हो जाएगी ए से लेके बी, ए से लेके b f of x d x, a से लेके b f of x d x is equals to a से लेके b f of a upper limit plus of lower limit minus x is nothing but f of a plus b minus of x dx. Tell me, यही इक्वेशन है, लगाइए तो। आपसे जैसे ही क्वेश्चन नहीं बना, मैंने आपको बताया कि यह ब्रह्मास्त्र यूज करना है, तो जैसे ही आपने ये वैल्यू की, this value of I is nothing but zero से लेकर pi by four log of in the bracket one plus of ten X की जगह पर क्या हो जाएगा, pi by 4 plus of 0 minus x is nothing but pi by 4 minus of x, and this value is nothing but d of x. Okay, now this value is come out to be I times 0 से लेकर pi by 4 log of, now tell me, 1 plus tan a minus b का फॉर्मूला पता है? Yes, tan pi by 4 tan a minus tan a minus tan b upon 1 plus tan a tan b is nothing but 1 plus tan pi by 4 minus tan x. तो जैसे ही आपने ये वैल्यू ली, यहाँ पे इक्वेशन आ जाएगी i is equals to 0 से लेकर pi by 4, 0 से लेकर pi by 4 log of, now tell me this value is 1 plus of tan pi by 4 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 minus of tan x upon 1 plus of tan x dx। एक काम करिए, आप इसका क्या कर सकते हैं, आप इसका एलसीएम लीजिए। This value of i is nothing but i is equals to 0 से लेकर pi by 4, this value is nothing but log, जैसे ही आपने ये वैल्यू ली, this value is nothing but 1 plus of tan x plus of 1 minus of tan x divided by 1 plus of tan x dx। Overall values की बात की जाए, this plus tan x and this minus tan x is cancelled out. Yes or no? Yes. I is equals to 0 से लेकर pi by 4, this value is nothing but log of 2 divided by 1 plus of tan x dx. I is equals to 0 से लेकर pi by 4। अब बताइए log m divided by n क्या हो जाएगा, log of m minus n, log of 2 minus 0 से लेकर pi by 4 log of 1 plus of tan x dx। Okay, now tell me इससे फायदा क्या हुआ? इससे फायदा सुनिए, ये जो वैल्यू थी पूरी की पूरी, this value is nothing but, this value is nothing but I, और ये वैल्यू अगर आई है तो आपकी वैल्यू क्या हो चुकी है पूरी, जल्दी से बताइए आपकी वैल्यू क्या हो चुकी है, आपका पूरी वैल्यू क्या हो चुकी है, आपकी वैल्यू हो चुकी है twice of I is equals to, आपकी वैल्यू क्या हो चुकी है, twice of I is equals to 0 से लेकर pi by 4 जीरो से लेके pi by four log two dx, this is I and this is I is nothing but twice of I, this value is nothing but twice of I is equals to log 2 dx 0 से pi by 4. Okay, now आप बताइए log 2 क्या है, कांस्टेंट है, अब तो इंटीग्रेट करना ही काम हो गया। This is nothing but twice of I is equals to log 2 x का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, dx का इंटीग्रेशन इज x, लिमिट इज 0 से लेके pi by 4, this value is nothing but twice of I is equals to log 2 multiply by pi by 4. Overall value is I is equals to pi log 2 divided by 8. Tell me कितने लोगों ने ये, जल्दी से मुझे मैसेज करिए कितने लोगों ने ये आंसर लाए थे, जल्दी से बताइए कितने लोगों का ये आंसर आया था। वो जिन लोगों का आंसर आया था वेरी गुड गाइस, आप बहुत सही जा रहे हैं, वेरी गुड गाइस, ये आप बहुत ही सही जा रहे हैं। नाउ द क्वेश्चन अराइज कि एक चीज आप समझ चुके हैं डेफिनेट इंटीग्रेशन में, जब भी आपसे क्वेश्चन यूज ना हो आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, first thing. Second thing, definite integration या इनडेफिनेट इंटीग्रेशन या ओवरऑल मैं आपको इंटीग्रेशन की बात करूं, पूरे मैथ्स में सिर्फ और सिर्फ एक इंटीग्रेशन ही एक इंजीनियर को परेशान कर सकता है। सीरियसली गाइस, आपने डिफरेंशियल कैलकुलस पढ़ा, कुछ फॉर्मेट उसका फिक्स था, कुछ एप्लीकेशन मैंने आपको यूज करना बता दी, मैक्सिमा मिनिमम था, आपको मैक्सिमा वर्ड दिखता, डीवाई बाई डीएक्स समझ आ जाता। सिर्फ और सिर्फ एक इंटीग्रेशन ऐसा टॉपिक है जो आपको परेशान करेगा सीरियसली। और अगर आपको इंटीग्रेशन पर कमांड चाहते हो, आप चाहते हो कि आपको इंटीग्रेशन में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, आपका भी इंटीग्रेशन आप अच्छा हो जाए, तो उसके लिए डियर आप स्पेशल सेशन को ज्वाइन जरूर करिए, क्योंकि मैं आपको यहाँ कितने क्वेश्चंस कराऊंगा जल्दी से बताइए, कितने क्वेश्चंस कराऊंगा, 20, 30, 40। बट स्पेशल सेशंस में आपको डेली, स्पेशल सेशंस में आपको डेली इतने क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं कि आपको सिर्फ और सिर्फ इंटीग्रेशन, सिर्फ और सिर्फ इंटीग्रेशन में आप 80 टू 90 क्वेश्चंस करेंगे। और जब आप बेस्ट, वो भी इतने अच्छे सिलेक्टेड क्वेश्चंस है गाइस, जो लोग अभी देख रहे हैं, जिन लोगों ने स्पेशल सेशंस देखा है, कमेंट करके बताइए किस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, क्या वेराइटी होती है, रहते हैं अच्छे क्वेश्चन, जल्दी से कमेंट करिए गाइस। तो आपको वह क्वेश्चंस जरूर करने पड़ेंगे अगर आपको इंटीग्रेशन पर कमांड चाहिए तो। चलिए आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ना मैं दो क्वेश्चंस को एक साथ पैरेलली कराऊंगा क्योंकि आपको कंसेप्ट सिखाना है। मींस मैं आपसे कुछ एक चीज पूछना चाहता हूं। अब अगर आपसे मैं पूछूं, दिस इज नथिंग बट, आपसे पूछ रहा हूं I is equals to integration of e to the power root of x dx upon root x, और एक क्वेश्चन है आपका q is equals to I is equal to integration of root of x into e to the power root of x. ये कल क्वेश्चन एक स्टूडेंट ने पूछा था। स्टूडेंट अगर अभी ऑनलाइन है तो मैं बता सकते हैं कि ये क्वेश्चन किसने पूछा था, कमेंट कर दीजिए। ये क्वेश्चन एक कल एक स्टूडेंट ने पूछा था, उन्होंने सिर्फ मुझसे ये पूछा था, यही क्वेश्चन उन्होंने पूछा था। स्टूडेंट अभी ऑनलाइन है क्या, जिसने भी ये पूछा था, जिस भी स्टूडेंट ने पूछा था ऑनलाइन है? ये स्टूडेंट ने एक क्वेश्चन मुझे पूछा था टेलीग्राम पर कि सर आप इसका बता दीजिए, तो मुझसे ये क्वेश्चन उन्होंने पूछा था, तो मैं उसके लिए आपको उसके साथ ये क्वेश्चन भी आपको सेपरेट करा रहा हूँ साथ में, ताकि ये जो डाउट था उसके साथ साथ ये भी समझ आ रहा है कि अगर ये कंडीशन हुई तो क्या होगा। ठीक है, चलिए आप लोगों को मैं इसके लिए एक मिनट का टाइम देता हूँ, बाकी सभी लोगों को जिसने मुझसे ये डाउट पूछा था उनका डाउट भी मैं क्लियर कर चुका हूं कल, बट क्वेश्चन अच्छा था कि इससे ये समझा जा सकता है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन को उठा लिया। अच्छा डाउट था। चलिए thirty seconds left guys, last five seconds. चलिए चलिए time up time up time up. चलिए ना, क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपसे एक चीज पूछता हूं, अगर मैं इसको क्वेश्चन नंबर वन दे दूं, इसको क्वेश्चन नंबर टू दे दूं, बताइए क्या लगता है कौन सा क्वेश्चन ज्यादा सरल है, क्वेश्चन नंबर वन या क्वेश्चन नंबर टू? सिर्फ इतने से ही कमेंट करके बताइए कि आपको क्या लगता है क्वेश्चन नंबर वन सरल है या क्वेश्चन नंबर टू सरल है। सरल तो दोनों ही है, दोनों में कुछ भी ज्यादा टफ नहीं है, फिर भी बट मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आपको क्या लगता है दोनों में कौन सा सरल है, मैं आपसे रिलेटिव पूछ रहा हूँ। चलिए मैं बताता हूँ, मुझे क्वेश्चन नंबर वन ज्यादा सरल है। क्वेश्चन नंबर वन बहुत सरल है, सीरियसली। देखिए आपके लिए प्रॉब्लम यहाँ पे क्या दिख रहा है, आपने बोला कि sir e to the power root x का फॉर्मूला पता है बट मुझे रूट ऑफ एक्स का फॉर्मूला नहीं पता। कोई अब ये नहीं चले जाएगा यूज करने की, सर एक काम करते हैं ब्रह्मास्त्र यूज करते हैं इसका, भाई वो Definite Integration के लिए अवेलेबल है। ओके, तो यहाँ पर आपको रूट ऑफ एक्स नहीं दिख रहा है। चलिए अगर अपन बात करें तो यार मुझे यही एक प्रॉब्लम है, this is my problem, tell me. सबसे पहले ना प्रॉब्लम सर्च करा करो कि यार फॉर्मूले के हिसाब से मेरे लिए ये प्रॉब्लम है, अगर ये प्रॉब्लम नहीं होती तो मैं इसे सॉल्व कर देता। चलिए अगर ये प्रॉब्लम है तो एक काम करते हैं, इस प्रॉब्लम को एक काम करते हैं, यू मान लेते हैं। इस प्रॉब्लम को मैंने क्या किया, यू मान लिया। ओके, यू मत मानिए, अभी तक आप टी मानते आ रहे हैं तो इस प्रॉब्लम को आप टी मान लीजिए। तो मैंने कहा this root of x is equal to t. चलिए अगर मैंने इसे प्रॉब्लम को टी मान लिया है, अब अगर आपने इसको प्रॉब्लम को टी मान लिया तो आप क्या कहेंगे, squaring both the side, this value of x is equal to t square. Okay, इससे क्या हुआ, डिफरेंशिएट तो करिए, dx is equal to twice of t dt। देखिए जैसे ही आपने इस वैल्यू को ली और यहाँ पर आपने इक्वेशन में रखा तो आपकी वैल्यू क्या हो गई, i is equal to root of x की जगह पर क्या हो गया t, dx की जगह पर क्या हो गया टू टी डी टी, और डिनोमिनेटर में क्या हो गया x की जगह पर अगर अपन बात करें रूट ऑफ x की वैल्यू कितनी थी t, this t and this t is cancelled out, i is equal to क्या हो गया integration of two e to the power t d t. यहां पर आकर आपने क्या देखा, टेल मी, यहां पर आकर आपने क्या देखा, प्रॉब्लम रिमूव्ड। से यस और नो। जो प्रॉब्लम रहे ना, जब भी आपको प्रॉब्लम रहे थोड़ा सा बस उस क्वेश्चन को पकड़ के करा करिए। कल मैंने आपको स्पेशल सेशंस में गाइस आपने देखा होगा, कल आपको मैंने स्पेशल सेशन में integration of e to the power a x sine b x का क्वेश्चन कराया था। बताइए कैसा क्वेश्चन था, उसमें भी जो प्रॉब्लम थी वो देखा था हमने, क्या था, डिनोमिनेटर में एक्स था। उसको जो भी आपकी सबसे पहले प्रॉब्लम सर्च करा करिए कि क्या प्रॉब्लम है, जो प्रॉब्लम है उसको रिमूव करने की कोशिश करिए, क्वेश्चन बन जाएगा। यही तरीका इंटीग्रेशन को करने का कि सबसे पहले प्रॉब्लम को पकड़िए। यहां पर आपने देखा कि यार ये प्रॉब्लम है, दिस इज माई प्रॉब्लम, और आपने जैसे ही इस प्रॉब्लम को देखा उसको आपने टी रखा, एक्स स्क्वायर हो गया टी स्क्वायर, दिस वैल्यू, अब तो आप इसका इंटीग्रेशन बता ही देंगे, this value is nothing but twice of e to the power x, twice of e to the power t plus of c, t की वैल्यू आपने रख दी, क्या हो जाएगा twice of e to the power root x plus c. Okay, इस क्वेश्चन पे आते हैं, चलिए इस क्वेश्चन पर आते हैं। यहां पर भी आपकी क्या प्रॉब्लम है, जल्दी से बताइए, यहां पर आपकी प्रॉब्लम क्या है। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि सर एक काम करते हैं आइलेट रूल लगा देते हैं। बताइए कितने लोगों को ध्यान में यही आया कि सर आइलेट रूल लगा लेते हैं, जल्दी से बताइए। यार हर दो वैल्यूज जो है ना, अगर आपको दो फंक्शन प्रोडक्ट में दिखे तो हमेशा उठे चले आइलेट रूल लगाने मत चले जाइएगा। आइलेट रूल एक जनरल रूल है जो कि आपके लग जाएगा, वो बात तो सही है, बट इस क्वेश्चन को, इस टाइप के क्वेश्चंस को, gate के क्वेश्चंस को जनरली आप उसे सिंप्लीफाई करने की कोशिश जरा कर, जरूर करिए, क्योंकि gate आपको वर्क आपको ये नहीं चाहता कि आप लंबी मेथड से या किसी, वो कुछ ना कुछ क्वेश्चन में ट्रिक देता है आपको, वह माइंड चेक करता है। आप देखिए आपको gate में ए फॉर क्या होता है, एप्टीट्यूड, वो आपका एप्टीट्यूड चेक करता है। हर बार उठे चले ये नहीं कि चलिए आइलेट रूल ही लगा देते, दो फंक्शन में प्रोडक्ट देखा आइलेट रूल लगा देते। फिर से समझिए इस क्वेश्चन में अगर मैं आपसे पूछूं, सबसे बात करते तो टेल मी, अगर मैं यहाँ पे बात करूं, अगर मैं यहाँ पे रूट एक्स को टी रख दूं तो, चलिए रूट एक्स को मैंने टी रख दिया, रूट एक्स को अगर मैंने टी रख दिया, this value is nothing but x is equal to t square, this value of i is nothing but, यहां से आपकी क्या आ गया dx is equal, dx equals to two t d t. Values रख दीजिए बस। वैल्यू हो गई आपकी is nothing but t into e to the power of t into d x की वैल्यू हो गई टू टी डी टी। तो आपकी वैल्यू यहाँ से आई की वैल्यू कितनी आ चुकी है, आई की वैल्यू आ चुकी है two times of t square e to the power t d t. से यस नो। अब इसमें कौन सा रूल लग सकता है, लिबनेट रूल। अभी आप कहेंगे सर यहां पर भी तो मैं डायरेक्टली यूज कर सकता था। यस, मैंने कब मना करा कि आप यहाँ पे आइलेट रूल यूज नहीं कर सकते थे? मैंने कब कहा गाइस कि आप यहाँ पे आइलेट रूल यूज नहीं कर सकते थे? आप यूज कर सकते थे, मगर मैंने कहा कि उसको सॉल्व करना डिफिकल्ट हो जाएगा, टफ हो जाएगा, आपको कॉम्प्लिकेशन हो जाएगा। बट यहाँ देखिए ये तो सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ गया है, और अगर ये सिंपल फॉर्म में आ चुका है तो अब यहाँ पे आप लिबनेट रूल यूज कर ही सकते। करिए लिबनेट रूल यूज। तो वैल्यू क्या आ चुकी है आपकी, I is equals to twice of t square e to the power t dt। तो आपका क्या हो जाएगा, this is my first function, this is my second function. कर दीजिए Leibniz rule. I is nothing but twice of, क्या करेंगे आप, first function as it is, integration of second minus differentiation of first is twice of t and double integration of second. अगर आप बात करें तो इसमें क्या करेंगे, जो भी इसकी वैल्यू आएगी इसका इंटीग्रेशन करेंगे। इसकी अगर वैल्यू की बात मैं आपसे करूं तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, is nothing but e to the power t. E to the power t का integration is nothing but e to the power t. से यस और नो, जल्दी से बताइए। ओके, अगर मैं आपसे आगे बात करूं, सेम में आप आगे बात करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस के बाद आ जाएगा प्लस, इसका आप डिफरेंशिएशन कर देंगे तो this value is nothing but two into e to the power t का is nothing but e to the power t. Overall value कितनी हो चुकी है, I is equals to this value is nothing but two t square e to the power t minus of two t e to the power t plus of two times of e to the power t. अब बस वैल्यू रख दीजिए, प्लस ऑफ कांस्टेंट। यहाँ पे भी मैंने प्लस ऑफ कांस्टेंट नहीं लिखा, क्या लिखा है भाई? क्योंकि एक स्टूडेंट ने उस दिन बहुत मेरे को यही कहा था, सर प्लस कांस्टेंट नहीं लिखा आपने, प्लस कांस्टेंट नहीं लिखा। तो ये लीजिए प्लस ऑफ कांस्टेंट लिख दिया मैंने। जैसे अगर इसकी बात की जाए, अब आप वैल्यू रख दीजिए, I is equal to t square की वैल्यू मैं अगर रखूं तो टी स्क्वायर कितना है, is nothing but x, is nothing but twice of x e to the power t is nothing but root of x minus of this value is two into two, यहां पर फोर होगा और यहां पर भी फोर होगा। यस, यहां से टू गया टू और टू टू जा four. Yes, this value is nothing but minus of four root over x e to the power root over x plus of four time e to the power root x plus of c.
जल्दी से बताइए कितने लोगों का ये आंसर आया था, कितने लोगों ने दोनों क्वेश्चन पूछ लिए थे। अच्छा क्वेश्चन था, मुझे ये क्वेश्चन स्टूडेंट ने भेजा था, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन आपको पिक करके यहाँ पे भी सॉल्व करा दिया। उससे मैंने सॉल्यूशन तो इंस्टेंट भेज दिया था, बट ये क्वेश्चन इसीलिए करा दिया। ओके चलिए नाउ आगे मूव करते हैं। अब हम आगे मूव करते हैं इस क्वेश्चन के बाद एक क्वेश्चन और करते हैं अपन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Question is I is equals to zero से लेके pi one upon a square cos square x plus b square sine square x dx is equals to, इसकी आपको वैल्यू निकालनी, इसकी वैल्यू मैं आपको बता देता हूँ, इसकी वैल्यू आएगी पाई अपॉन ए बी। आपको ये प्रूफ करना है। वन मोर थिंग, इसको आपको रिमेंबर रखना है, इसको आप याद रखेंगे। ओके, ये इसको आप याद रखेंगे क्योंकि ये ये फॉर्म में क्वेश्चन बहुत बार आए हुए हैं, छोटे अलग अलग ब्रांचेस में आए हुए हैं, तो आप इसको डायरेक्ट फॉर्म में याद रखेंगे तो आपका फॉर्मूले से आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। स्लाइट वेरिएशंस करने से, ठीक है, ए की वैल्यू कुछ दे देगा, बी की अलग दे देगा, तो आपको इसे ऐसा फॉर्मूला ध्यान रखिए। चलिए इसके लिए मैं आपको एक मिनट का टाइम देता हूँ, सोचिए सभी लोग कैसे होगा। Last fifteen seconds guys, last fifteen seconds. चलिए चलिए time's up, time's up, time's up. चलिए आप मुझे एक बात बताइए, सिंपल सी बात है, मुझे एक बात बताइए, आपने देखा कि यार अगर मैं साइन एक्स को टी रख देता हूं, ऐसा फॉर्मूला आपने कभी देखा है? नहीं देखा। अब बात आई कि सर पुट वगैरह कैसे करते हैं, इन सब की चीजें को पता कैसे चलेगा? इसका पता चलता है कि हम उस फॉर्म को किसी फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहते हैं ताकि हमारे जो फॉर्मूले उनको यूज कर सकें। ओके, अगर यहाँ पे आपका मन हुआ कि सर मैं sine x equals to t रख देता हूं तो क्या वैल्यू हो जाएगी, cos x dx equals to dt, तो न्यूमरेटर में cos x ही नहीं है, तो आप यहाँ पे क्या रखें, ऐसी कौन सी वैल्यू रखें कि जिसको रखने पर उसका डेरिवेटिव जो है न्यूमरेटर में हो।
से यस और नो, आपको क्या रखना चाहिए? तो आप कहेंगे कि सर क्या करें इसमें, तो अब अगर किसी को दिमाग में ये आ रहा है कि सर एक काम करते हैं, upper limit plus of lower limit minus x कर देते हैं, बताइए ये दिमाग में आया कि सर एक काम करते हैं, upper limit plus of lower limit minus of x करके हमारा ब्रह्मास्त्र यूज करते हैं, वह फॉर्मूला हम यूज कर सकते थे, मगर हम यहाँ पे करने से कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या होगा ना, पाई माइनस एक्स मतलब क्या होगा, ठीक है, पाई माइनस एक्स क्या होगा, पाई माइनस एक्स अगर कॉस एक्स का करेंगे तो आ जाएगा माइनस ऑफ कॉस एक्स, और अगर अपन बात करें तो स्क्वायर है तो सेम वैल्यू हो जाएगी, साइन भी सेम वैल्यू, स्क्वायर के कारण उसका यूज करने से कोई मतलब ही नहीं रहा। तो आपने कहा कि यहाँ पर आप ब्रह्मास्त्र यूज करने से कोई मतलब ही नहीं है, तो आपने कहा कि तो फिर क्या करें सर, सिंपल सी बात है, जब भी आपको साइन एक्स कॉस एक्स दिखते हैं तो आपके इनके फॉर्मूले तो नहीं पता, मगर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप सिंपली आपने कहा कि मैं सर एक काम करता हूँ, कॉस स्क्वायर एक्स को ले लेता हूँ कॉमन। जैसे आपने कॉस स्क्वायर एक्स को लिया कॉमन, ऊपर वैल्यू क्या हो गई है, sec square x dx upon this value is nothing but a square plus of b square tan square x। जल्दी से बताइए, आपने जैसे ही साइन स्क्वायर एक्स कॉमन लिया, जैसे ही आपने साइन स्क्वायर एक्स कॉमन लिया, आपकी वैल्यू क्या हो चुकी है, जैसे ही आपने साइन स्क्वायर एक्स कॉमन लिया, आपने वैल्यू हो चुकी है sec square x dx upon a square plus of b square tan square x। Sorry, आपने साइन स्क्वायर एक्स कॉमन नहीं लिया, आपने कॉस स्क्वायर एक्स कॉमन लिया, sorry sorry cos square x common लिया। जैसे ही आपने कॉस स्क्वायर एक्स यहां से कॉमन लिया, this value is a square plus of b square sine square upon cos square is tan square x। Sorry, मैं साइन स्क्वायर एक्स बोल दिया था क्या? चलिए चलिए सॉरी सॉरी, यहाँ पे हमने क्या कॉमन लिया, कॉस स्क्वायर एक्स। चलिए नाउ द क्वेश्चन है कि सर इससे करने से क्या हुआ, गाइज इसके करने से देखिए आपका क्वेश्चन बहुत सिंपल हो गया। अगर मैं यहाँ पे रख दूं tan x is equals to t, now tell me, अगर मैं tan x equals to t रख दूंगा तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, sec square x dx is equals to dt। देखिए जैसे ही आपने t यहाँ पे रखा, ये वैल्यू आपके पास न्यूमरेटर में dt के फॉर्म में अवेलेबल है। जल्दी से बताइए, जैसे ही आपने t रखा, आपने ये वैल्यू रखी, आपका फंक्शन इसके फॉर्म में अवेलेबल। ओके, नाउ जैसे आपने इस चीज को लगाया, आपने कहा कि सर अब मैं क्या करता हूं, लिमिट रखने चले जाता हूं। जल्दी से बताइए, आपने ये लगाया, आपको ये लगा कि सर अब एक काम करता हूं, लिमिट रखता हूं। चलिए आपने लिमिट रखने चले, आपने कहा कि मैं रखूंगा at x equals to, at x equals to zero, t equals to t one आएगा कुछ ना कुछ। चलिए दूसरी चीज पे गए आप, at x equals to zero, t equals to t two आएगा। ऐसा ही करेंगे ना आप, जल्दी से बताइए, यही करेंगे ना आप, यहाँ पे रख देंगे। मेरी बात सुनिए गाइस, ध्यान से ध्यान से सुनिए, आप क्या मिस्टेक कर रहे हैं यहाँ पे। यही सिली मिस्टेक पॉइंट के लिए ये क्वेश्चन लिया गया था। This is your silly mistake. आप कहेंगे सर इसमें क्या मिस्टेक है, जल्दी से बताइए कितने लोगों को मिस्टेक समझ आ चुकी है कि क्या मिस्टेक हम कर रहे हैं। जल्दी से बताइए कितने लोगों को ये समझ आ चुका है कि क्या मिस्टेक हो रही है हमसे। जल्दी से कमेंट करिए, कितने लोगों को समझ आ गया कि अगर हम ये अभी करते हैं तो कुछ ना कुछ मिस्टेक हो रही है। टेल मी कितने लोगों को समझ आया है, जल्दी से कमेंट करिए, किसी को समझ आया? मैं बताता हूं गाइस, मैं बताता हूं, सुनिए।
आपने फंक्शन को देखा, फंक्शन था टेन एक्स, आपने फंक्शन को ध्यान से नहीं देखा, फंक्शन था टेन एक्स, और टेन एक्स की अगर बात की जाए, अगर आप फंक्शन टेन एक्स होता है, टेन एक्स क्या होता है, sine x upon cos x, और अगर कॉस एक्स की वैल्यू जीरो हो जाए, इसकी वैल्यू कितने पे, पाई बाई टू पे, अगर इसकी वैल्यू पाई बाई टू रख दें तो this value is sine x upon cos x is infinite. तो आपने देखा function is not valid, function is not valid in the interval zero से लेकर पाई, मींस फंक्शन जो है पूरी तरीके से वैलिड ही नहीं। यस और नो, फंक्शन ए से लेके बी के पूरे रेंज में वैलिड नहीं है, पाई बाई टू पर वह इनवैलिड है। जल्दी से बताइए, पाई बाई टू की वैल्यू पर फंक्शन जो है वह इनवैलिड है गाइस। तो आप डायरेक्ट लिमिट को इंटरचेंज नहीं कर सकते कि मैं जीरो रखता हूं टी की वैल्यू और टी की वैल्यू वन आ जाए, मैं direct x equals to zero रखूं t equals to t two आ जाए, नहीं, नहीं कर सकते, क्योंकि जीरो और पाई बाई टू के बीच में तो आपको स्टार्टिंग लिमिट एंड लिमिट मिल रही है, मगर आपका फंक्शन जो है, मगर आपका जो फंक्शन टेन एक्स जो है वह पाई बाई टू पे इनवैलिड है, मींस आप थ्रू आउट उसे इंटीग्रेट कर ही नहीं सकते। जल्दी से बताइए, समझ आया? चलिए मैं फिर से बता देता हूं, आप सिली मिस्टेक ये कर रहे हैं कि आप डायरेक्ट इस स्टेप में पुट नहीं कर सकते, क्योंकि आपके डिनोमिनेटर में अगर अपन बात करें तो एक फंक्शन वह टेन एक्स, टेन एक्स की बात की जाए तो जीरो से पाई बाई टू में, जीरो से पाई बाई टू में पाई बाई टू की जो वैल्यू है, जीरो से पाई बाई टू में पाई बाई टू जो वैल्यू है उस पर फंक्शन टेन एक्स जो है अनडिफाइंड है। अगर फंक्शन अनडिफाइंड है उस पर अगर उसकी वैल्यू इनफाइनाइट आ रही है तो हम उसकी वैल्यू पर अपन उसकी वैल्यू नहीं ले पाएंगे। क्यों? क्योंकि भाई जीरो से पाई बाई टू में कंटिन्यूअसली डिफाइंड नहीं, अगर वह कंटिन्यूअसली डिफाइंड होता तब तो मेरा इंटीग्रेशन और इनकी लिमिट रख सकता। तो फिर क्या करें, तो फिर क्या करें, देखिए तो दिक्कत क्या आ रही है, पाई बाई टू में हमारे को दिक्कत आ रही है। तो हम एक काम करते हैं ना, इसको अगर मैं सही से देखूं, टेल मी, अगर मैं इसको गाइस सही से देखूं, दिस इज ऑलवेज पॉजिटिव क्योंकि स्क्वायर है, से यस और no, okay, this is always positive, yes और नो। और अगर मैं बात करूं ये वैल्यू पॉजिटिव है, स्क्वायर रखने पे पॉजिटिव है, अगर मैं आपसे बोलूं कि आप एक काम करिए f of two a minus of x की वैल्यू निकालेंगे तो आपकी क्या वैल्यू आ रही है, f of two a minus x is nothing but f of x. Tell me, f of two a minus of x is nothing but f of x आएगा। जल्दी से बताइए, f of two a minus x equals to f of x, yes. क्यों? क्योंकि आपने यहां पर लिखकर चेक कर लिया। चलिए यहां पर मैं आपको चेक करवा ही देता हूं। आपने क्या करा, यहां पर वैल्यू रखी, क्या वैल्यू रखी आपने, sec of square pi minus x आपने रखा। टू ए की वैल्यू मैंने क्या बोली, एक्स है, पाई है। आपने sec square pi minus x की वैल्यू चेक करी, this value is nothing but minus of sec x whole square, this value is nothing but sec square x. Okay, ten पे चलते हैं। टेन की अगर बात करें, this value is nothing but tan square pi minus of x, this value is come out to be minus of tan x square is equal to tan square x. मतलब मुझे बताइए अगर आपकी ये वैल्यू चेंज ही नहीं हो रही, ये वैल्यू भी चेंज नहीं हो रही, ये वैल्यू भी चेंज नहीं हो रही, मतलब f of two a minus x is equals to f of x. जल्दी से बताइए f of two a minus x equals to f of x. और जिन लोगों को समझ नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है वे लोग पहले के सेशन देखिए, कल ही मैंने ये प्रॉपर्टीज आपको बताई थी। तो अगर ये इसका यूज नहीं हो रहा है, अगर अपन बात करें कोई प्रॉपर्टी चेंज नहीं हो रही है, इसका मतलब क्या हुआ, हमारी प्रॉपर्टी कौन सी यूज हो गई है, हमारी प्रॉपर्टी यूज हो चुकी है जीरो से लेके twice of a f of x d x is equals to two times zero से लेके a f of x d x. कब, जब f of two a minus x is equals to f of x रहे। ये प्रॉपर्टी यूज हो गई। इस प्रॉपर्टीज को यूज हमने जैसे ही किया हमारी वैल्यू क्या आ चुकी है, i is equals to two times zero से लेकर पाई बाई टू, जीरो से लेकर pi by two sec square x dx upon a square plus of b square tan square x. Now अब बताइए जीरो से पाई बाई टू की अगर मैं आपसे बात करूं, जीरो से लेके पाई बाई टू का अब लिमिट हो चुकी है, तो अब बताइए अब हमारा फंक्शन पूरी तरीके से डिफाइंड है या नहीं, जल्दी से बताइए अब हमारा फंक्शन जो है पूरी तरीके से डिफाइंड है या नहीं, से यस नो? यस। अब हमारा फंक्शन जीरो से पाई बाई टू की रेंज में पूरी तरीके से डिफाइंड है। अब मैं बता रहा हूं कुछ लोगों को डाउट क्या आ सकता है, मैं बता रहा हूं अभी ध्यान से सुनिए, मुझे सब पता है अभी आपको क्या डाउट आ सकता है। अभी आपको आ सकता है कि सर अभी भी तो पाई बाई टू है, जल्दी से बताइए किसी को डाउट आ सकता है ये कि सर अभी भी तो पाई बाई टू है यहाँ पे, तो सर पाई बाई टू अगर हम लेंगे तो यहाँ पे टेन एक्स में अगर फिर से पाई बाई टू रखेंगे तो इन्फाइनाइट रहेगा। गाइस आप उसको गलत समझ रहे हैं, मैंने यहाँ पे आपकी वैल्यू पुट नहीं करी थी, पुट तो आप जब करते जब इंटीग्रेट सॉल्व करेंगे तब पुट करते। मैंने आपको बताया था कि फंक्शन उसके बीच में एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है। इसमें अगर बात करें जीरो से पाई बाई टू के टेन एक्स की बात करें तो इसमें एग्जिस्ट करेगा। से यस और नो, जल्दी से बताइए समझ आया कि नहीं? ये मैं वही बता रहा हूं, अभी आप ये ना समझे कि आपने यहाँ पुट किया था, यहाँ पे मैंने पुट नहीं करा था, यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जीरो से पाई के रेंज में जो पाई बाई टू वाली वैल्यूज है उस पर फंक्शन ही नहीं है, फंक्शन ही डिफाइंड नहीं है, फंक्शन ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। बट इसमें अगर बात करें जीरो से पाई बाई टू में, यहाँ पर अगर बात करें तो फंक्शन एग्जिस्ट करेगा। अब नाउ क्वेश्चन आया कि सर पाई बाई टू वैल्यू रखेंगे तब, अरे डियर आप पाई बाई टू वैल्यू कब रखेंगे, पाई बाई टू वैल्यू कब रखेंगे? आफ्टर इंटीग्रेशन। अगर पाई बाई टू वैल्यू रखने पर आफ्टर इंटीग्रेशन आपका आंसर ना आए तब की बात होगी, बट अभी आप यहाँ पे कोई पुट थोड़ी ना कर रहे हैं। बताइए समझ आया किसी को ये डाउट तो नहीं है? यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर ऐसा हुआ था कि गाइस टेन एक्स की जो वैल्यू थी जीरो से पाई बाई टू, जीरो से पाई की रेंज में पाई बाई टू पे तो था ही नहीं, डिफाइंड ही नहीं था। मगर इसमें अगर अपन बात करें तो अभी यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो आपका कर्व है sec square x d x a square plus of b square tan square x, इसमें अगर बात करें आप वैल्यू क्यों रख के चेक कर रहे हैं, समझ आया या नहीं? और अगर किसी को ये फिर भी समझ नहीं आ रहा है तो मैं बता देता हूं, इसका मतलब क्या हुआ, हम इंटीग्रेट कर रहे हैं यहां से लेके यहां तक में। अभी आपके पहले के केस में क्या हुआ था, और सिंपल वे में बता रहा हूं, इसके पहले के केस में क्या हुआ था, मैं इस ए से इस बी पर जा रहा था, तो हमारा भी ये हो रहा था कि पहले केस में हम इस ए से लेके बी तक जा रहे हैं तो बीच में यहां तक कर्व था, बीच में कर्व ही नहीं था। और अगर हमारा ये कर्व ही नहीं था तो कैसे आप इंटीग्रेट कर गए स्टार्टिंग से टिल एंड तक, यहां तक। बट इसमें अगर आप बात करें, इस वैल्यूज पे बात करें, इस पे डिफाइंड नहीं है, बट थ्रू आउट द पाथ तो है, ये पाथ है हमारा। और इसका मतलब क्या है, दिस इज लाइन इंटीग्रेशन। तो लाइन इंटीग्रेशन में अगर आप बात करें तो यहाँ पे ब्रेक था, यहाँ पे ब्रेक नहीं है। अब मुझे नहीं लगता कि इससे भी सिंपल भाषा में आपको समझाना और कोई सिंपल भाषा होगी। अब आप रख दीजिए, अब आप रखेंगे tan x equals to tan x equals to t, तो लिमिट की वैल्यू कितनी हो गई है, limit tan x equals to t रखा तो आपकी वैल्यू हो गई है sec square x dx is equals to dt। Limit की बात करें at x equals to zero, again t equals to zero, at x equals to pi by two, t tends to infinite हो गया। Okay, t tends to infinite हो गया। अब ये मत समझ लेना कि सर आपने इनफाइनाइट आने पे तो नहीं लिया था फंक्शन, मुझे पता है बहुत सारे लोगों को ऐसे उल्टे सीधे डाउट आते हैं। डियर मैंने इनफाइनाइट की वजह से नहीं कह रहा हूं कि आप मैंने यहाँ पे ये प्रॉपर्टी पे गया, मैंने इसके लिए कहा था क्योंकि बीच में फंक्शन एग्जिस्ट नहीं कर रहा था, बीच में फंक्शन ही नहीं था। ये तो मैंने आपको समझाने के लिए कहा है। तो कोई ये मत समझ लेना कि जब भी इनफाइनाइट आएगा इसका मतलब हमको और सोचना पड़ेगा, नहीं, जब भी इनफाइनाइट आएगा और नहीं करना पड़ेगा। इनफाइनाइट बीच में फंक्शन ही डिफाइंड नहीं था, बीच में फंक्शन ही नहीं था, इसलिए। ठीक है, चलिए आगे बात करें। जैसे आपने ये वैल्यूज ली, आपका फंक्शन क्या हो चुका, i is equals to two times zero से infinity dt upon a square plus of b square into t square. This value of i is equals to two by b square की अगर मैं बात करूं, कॉमन लेता हूं क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला किसका पता है, हमको पता है dx upon dx upon a square plus of x square का पता है। तो हमने यहाँ पे क्या बी स्क्वायर को लिया common, this value is come out to be zero से लेके infinite one upon a by b का whole square plus of t into d t. Now tell me, अगर मैं इसकी बात करूं तो आपकी वैल्यू क्या होगी, this value is nothing but i is equals to twice of upon b square, this value is nothing but ये वैल्यू क्या हो गई वन अपॉन ए। यहाँ पे हमारा जो ए मानते थे, जो हम ए मानते थे फॉर्मूले, उसकी वैल्यू क्या है यहाँ पे ए बाई बी।
Tan inverse x by a मतलब t divided by a by b, this value is zero से इन्फिनाइट। बस सिंपल सी बात है, वैल्यू आपने रखी I is equals to twice of a by b in the bracket pi by two minus of zero, this value is nothing but I is equals to pi divided by a b. इसको आप एज अ फॉर्मूला ध्यान रखेंगे। डायरेक्ट भी मैं चाहता तो आपको लिखवा सकता था, बट बताना जरूरी था कि आपको ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट थी कि इसकी फंक्शन को देख लेना कि उसके बीच में रहता भी है या नहीं। बीच में फंक्शन की बात करिए आपने, इंटीग्रेशन, सिंगल इंटीग्रेशन मतलब क्या हो रहा है, लाइन इंटीग्रेट। अगर आप उसे लाइन इंटीग्रेट का मतलब क्या हुआ कि आप उसे इस लाइन में इस पॉइंट से यहां तक में इंटीग्रेट कर रहे हैं, और जब आपके बीच में फंक्शन ही नहीं है तो आप उसे यहां से लेके यहां तक इंटीग्रेट कैसे कर रहे हैं, ये था। ठीक है गाइस, चलिए तो आज की क्लास अपन यहीं खत्म करते हैं। इससे आगे कल जो है, कल हम रिडक्शन फॉर्मूले से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहली चीज, आज देखिए हमने कितने ज्यादा अच्छे क्वेश्चंस करें। मैं आपको ये नहीं चाहता कि आपको मैं टाइम पास करके आपको सिंपल क्वेश्चंस कराते रहूं कि यार integration of sine x minus x square, ये सिंपल क्वेश्चंस मैं नहीं चाहता। मैं चाहता हूं आपका इंटीग्रेशन बेस्ट हो। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको प्रैक्टिस करना है और साथ में मेरे जो फ्री स्पेशल सेशन है उनको ज्वाइन करिए। फ्री स्पेशल सेशंस को बिना ज्वाइन करे मैं आपको गारंटी दे रहा हूं आपके मार्क्स नहीं आने वाले। आपके क्या है, आपकी जो टाइमिंग है फ्री स्पेशल सेशन की आपके लिए टाइमिंग क्या है, उसकी टाइमिंग है आपके लिए 5 PM to 6 PM, 5 PM to 6 PM इसकी टाइमिंग है। और ये जो क्लास है कितने बजे अगर अपन बात करें, इस पे हम क्या करने वाले हैं, इंटीग्रेशन के डेली प्रैक्टिस पेपर करने वाले हैं। इसकी लिंक कहाँ है आपको, इसकी लिंक आपको कमेंट सेक्शन में। ओके, चलिए तो सेशन को खत्म करने से पहले आपको फिर से कह दे रहा हूं मैं, आपके लिए गाइज रैंक इंप्रूवमेंट बैच, आपके लिए rank improvement batch next month से स्टार्ट हो रहा है। अगर किसी को इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है वह मुझसे फेसबुक पर पूछ सकता है। आप मुझे फेसबुक पर मैसेज करिए, सर्च करिए पल्लव गौर, आप यहां पर मुझसे पूछ सकते हैं। ओके, मैं कह रहा हूं आपके लिए रैंक इंप्रूवमेंट बैच बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। किसी भी ब्रांच के आप स्टूडेंट हैं, आपके सारी ब्रांचेस के लिए रैंक इंप्रूवमेंट बैच स्टार्ट हो रहा है और आप किसी भी ब्रांच को ज्वाइन करना चाहें आप कूपन कोड PALLAVLIVE यूज करिए। अगर मैं आपको सारी फैसिलिटीज आपको यूट्यूब पर स्पेशल सेशंस में सारी चीजें एज अ बेस्ट कंटेंट दे रहा हूं, आप लोगों को अच्छा लग रहा है, मुझे पता है बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं, तो अगर आपको ये सारी चीजें अच्छी लग रही हैं तो आप as a thank you message में अगर आप Unacademy Subscription लेना चाहते हैं या फिर आपके कोई पहचान में इसको लेना चाहता है तो उसको आप कूपन कोड PALLAVLIVE से यूज कराइए, क्योंकि इससे आपको फायदा होगा कि आपको अगर 12 मंथ का प्लान ले रहे हैं तो आपको 2500 रुपीज का डिस्काउंट मिलेगा और अगर आप 24 मंथ का ले रहे हैं तो आपको 3000 रुपीज का डिस्काउंट मिलेगा।
ओके, तो आपको क्या करना है, जब भी Unacademy प्लस के Subscription लेना है आपको कूपन कोड PALLAVLIVE यूज करना है ताकि आपको 10% का डिस्काउंट मिले। ओके, चलिए गाइस, तो हम आज के सेशन को यहीं खत्म करते हैं। सेशन को खत्म करने से पहले आपको बता देता हूं कि जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है उसकी जो भी आपको पीडीएफ रहती है वह आपको टेलीग्राम चैनल पर डाल दी जाती है। तो आपको क्या करना है, ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है और हमारे फेसबुक चैनल को ज्वाइन करना है। ठीक है guys, thank you, thank you so much.